बकरी।
अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी मैं मोहम्मद drsajidali। आज एक हम गोट का केस करने इधर आए हैं। ये गोट सुबह से सुस्त सुस्त नज़र आ रही थी, खा पी नहीं रही थी, तो अभी मुझे क्लाइंट निकाल के कि बकरी को आकर चेक करना, डॉक्टर साहब आए चेक करें, तो आकर हम इसको चेक करने लगे अभी। तो सबसे पहले हम, क्योंकि मौसम चेंज हो रहा है आजकल के मौसम में, ज़रा जब मौसम तब्दील होता है तो ऑटोमेटिकली जानवर डिस्टर्ब होते हैं, मतलब fever हो जाना या उसके बाद सुस्त हो जाना या खाना पीना कम कर देना। तो जब मौसम चेंज होता है तो अक्सर इस तरह के मसले आजकल जानवरों को बनते हैं। तो अभी मौसम चेंज हुआ है, धूप निकलना शुरू हो गई है, तो आप देखेंगे कि अक्सर जानवर हीट स्ट्रोक ज़्यादा हो जाएंगे, fever हो जाएगा, ज़्यादातर गर्मी बहुत ज़्यादा लगने की वजह से जानवर हाँफना शुरू कर देता है और खाना पीना कम कर देता है। तो अभी हम इस बकरी को चेक करने लगे, इसका बुखार चेक करेंगे, करके उसके बाद इसका treatment बताएंगे, इससे मसला क्या था वो भी आपको बताएंगे। तो अभी आप हमारे साथ रहिए, तो इंशाअल्लाह अभी आपको दिखाते हैं। चलो छाड़ दो।
तो आइए सबसे पहले आपने इस मौसम में जब ये कंडीशन बनती है, आजकल बनना शुरू हो चुकी है, तो सबसे पहले फ़र्स्ट आपने इसका fever चेक करना है। तो fever आप पर रेक्टम चेक करेंगे, थर्मामीटर को लगा कर रखना है, मीटर वाला अगर आपके पास हो तो ऊपर नंबरिंग आ रही होती है और ये अलार्म बजना शुरू हो जाता है, तब इसको निकाल लिया करें। जब तक ये नंबरिंग चल रही है तब तक अलार्म नहीं देगा, जब अलार्म बजेगा तब भी जब नंबर आगे नहीं जाएंगे, मतलब टेम्परेचर पूरा डायग्नोज हो चुका है, तब ये इसका अलार्म बजेगा, तो आपने चेक किया कर लेना है। तो इसका टेम्परेचर चेक करना है। उसके बाद आपने इसको कानों का हाथ लगा कर देखें, इसके जिस्म को हाथ लगा कर देखें, इसके र्यूमन को चेक करें। शायद हो भी सकता है, अभी क्लाइंट ने बताया कि खा पी भी नहीं रही, हो सकता है र्यूमन की ब्लॉकेज भी हो सकती है। तो अभी मौसम चेंज है तो अभी बहुत सारे केस आपको इंशाल्लाह देखेंगे, आप मिलेंगे कि हीट स्ट्रोक में जानवर बहुत ज़्यादा चले जाएंगे, बहुत ज़्यादा हाँफना शुरू कर देंगे और गर्मी इतनी महसूस करेंगे जैसे पता नहीं रेगिस्तान के इलाके में आए हुए हों। तो आपने इसका टेम्परेचर चेक करना है। उसके बाद आपने इसके, मैंने इसके कानों को चेक किया, आंखों से हल्का सा पानी आ रहा था। तो क्लाइंट कह रहा था कि ये खांसी भी करती है वक्फे वक्फे के साथ और सुबह से कुछ खा भी नहीं रही, बैठी हुई है एक जगह पर सुस्त होकर। कान भी इसके गर्म थे और आंखों से पानी, नाक से भी हल्का सा पानी आ रहा था, रतूबत आ रही थी, जिसकी वजह से इसको हमने डायग्नोज किया कि अभी ये मौसम चेंज है, जिसके से बुखार हुआ और साथ flu और नज़ला ज़ुकाम की वजह से इसको इन्फेक्शन हो गया। तो यहाँ पर हम इंजेक्शन सिर्फ तीन इंजेक्शन यूज़ करेंगे। तो आपको बताऊंगा मैं कि आपने कौन कौन से इस तरह की कंडीशन जो अभी चल रही है, जो जो अभी मसले बन रहे हैं, आपने कौन से इंजेक्शन यूज़ करने हैं और उसके क्या फ़ायदे हैं और वो क्या क्या काम करते हैं, अभी आपको इसका treatment भी बताते हैं। तो सबसे पहले आपने इसको इंजेक्शन लगाना है, diclofenac injection, diclofenac sodium injection, क्योंकि बकरियों में, गोट्स में जब लार्ज में एनिमल्स में बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होता है, लेकिन अगर आपने क्विक रिजल्ट लेना है तो आप डिक्लोफेनाक सोडियम इंजेक्शन यहाँ पर यूज़ करें। तो डिक्लोफेनाक इंजेक्शन का ये नॉन ये एनसेड होता है, नॉन स्टीरॉयड इंजेक्शन है। तो ये इन्फ्लेमेशन, fever, पेन किलर बहुत अच्छा होता है। तो ये जब लगाएंगे आपको ये फौरी आधे घंटे के बाद आपके जानवरों को ठीक बेहतर होना महसूस करा देगा। तो उसके बाद ये खा पी नहीं रही थी तो इसको हमने विटामिन बी कम्प्लेक्स का इंजेक्शन लगाया, क्योंकि ये बूस्ट ऑफ एनर्जी है, ये तवानाई को फ़रोग़ देता है और ये जो इम्प्रूव नर्वस सिस्टम है इनको असाबी निज़ाम को मतलब काम को बेहतर बनाता है। तो इसलिए ये तनाव को, स्ट्रेस को ख़त्म करता है। जब स्ट्रेस जानवर मतलब कम खड़ा खड़ा हो, सुस्त खड़ा हो, उसको कम कर देता है। तो साथ हम एक एंटीबायोटिक इंजेक्शन यूज़ करेंगे, क्योंकि एंटीबायोटिक इसलिए हम यूज़ यहाँ पर कर रहे हैं क्योंकि इसको आंखों से पानी आ रहा था और बैक्टीरियल इन्फेक्शन इसकी वजह से ज़्यादा ना फैल जाए, पानी ज़्यादा ना बहना शुरू हो जाए और जो कफिंग कर रही थी वो ज़्यादा ना हो जाए, इसलिए हमने साथ इनकी और एनरोफ्लॉक्सासिन इंजेक्शन हमने यूज़ किया। तो उसका एनरोफ्लॉक्सासिन इंजेक्शन रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन के लिए और उसके बाद जो बैक्टीरियल इन्फेक्शन है इसके लिए बहुत अच्छा इसका रिज़ल्ट है। तो ये इसका नॉर्मल treatment होगा। तो इस तरह कोई केस भी इस तरह आप हैंडल कर सकते हैं। तो इस तरह के आपको अगर केस मिल रहे हैं, आ रहे हैं, हर केस की थोड़ी सी अलग सी कंडीशन आपको मिलेगी। तो ज़्यादातर आप जो मेडिसिन इस्तेमाल तकरीबन यही हो सकती है। और इस तरह का कोई भी केस आपकी तरफ आए तो आप इस तरह की मेडिसिन घर ला कर रख लें, ख़ुद भी लगा सकते हैं, डॉक्टर की हदायत के मुताबिक पूछ के उससे जितने दिन इंजेक्शन लगने हो वो भी लगा सकते हैं। तो ये इसका बिल्कुल नॉर्मल सा treatment था और ये इंशाअल्लाह एक ही इंजेक्शन एक ही बार treatment करने से बिल्कुल ठीक हो जाएगी। तो इस तरह के कोई भी कहाँ भी केस आपको मिलता है तो ये चीज़ें लाज़मी चेक किया करें और इस तरह की मेडिसिन इस्तेमाल किया करें जो मिड पॉइंट पर यूज़ की जाए और जानवर को दोबारा लगानी ना पड़े। कोई केस होते हैं डबल रिपीट करने पड़ते हैं, लेकिन इस तरह के केस अल्हम्दुलिल्लाह एक बार इंजेक्शन लगाने से क्लियर हो जाते हैं। तो दुआओं में याद रखिएगा। तो मेहरबानी कर कर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दिए कि आने वाली हर वीडियो आप तक पहुंच सके। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।